एक serial killer और उसका copycat killer ये दोनों एक दूसरी के सामने आते हैं इन दोनों में एक past है, एक history है जो इस movie की mystery है Hello friends, आज के हमारी movie Our Town ये 2017 की एक Korean mystery thriller movie है ये movie बहुत सारे turns लेती है और जो भी होगा ये हम expect नहीं कर सकते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे request करना चाहता है अगर आपको वीडियो अच्छा रखता है तो प्लीज इस वीडियो को like और comment ज़रूप कर दीजेगा इसे channel को बहुत support मिलता है अब बीना किसी देरी के इस dangerous सी movie को explain करना स्टार्ट करते है वी स्टार्ट होती है और हम देखते हैं कि एक security guard को एक लड़की की body टंगी हुई मिली है वह फिर दिखाय जाता है कि इसी type के अलग-अलग age group में चार murder हो चुके है mixin में हम हमारे main character जिसका नाम है यंग जू इसे gaming parlor में देखते है वहाँ उसकी landlord आई तो जल्दी से वहाँ से भाग गया क्योंकि बहुत दिनों से उसने कुछ भी rent pay नहीं किया था यंग जू एक writer है एक video game की company को वो अपनी script की idea sell करना चाता था पर वो उसमें interested नहीं थे वो कहते हैं तुमने जो भी लिखा है वो इतना real नहीं है next scene में में police meeting दिखाये जाती है यहाँ हमारा और एक main character है इसका नाम है Jason जो भी city में murder हो रहे है इस case का in charge Jason ही है उसके boss उसे investigation के बारे में पुछते है पर कुछ भी progress नहीं होई थी है उसे बहुत data जाता है यंग जू पुलिस station में आया था पास से में पत्ता चलता है यंग जू और Jason ये एक दूसरे के friends है Jason यंग जू से कहता है ज्यादा drink मत क्या करो इससे तुम्हेरी writing में तुम्हें problem आएगी Jason को अभी अभी promotion मिला था तो यंग जू उसे congratulate करता है mixing में हम देखते हैं यंग जू मर्डर की जगा पर आया हुआ था वहाँ पर date body को imagine कर रहा था इसके बाद food stall पर खाना खाते हुए यंग जू एक लटके से मिलता है इसका नाव हमें यूई ये दोनों मर्डर के बारे में discuss करते है यंग जू कहता है killer यही कही रहता होगा यंग जू जब घर पर आया तो उसके landlord ने उसके घर को lock कर दिया था वो बेफोन से उसे call लगाता है कहता है कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था उससे आप बात कर सकती थी वो हमेशे landlord को ignore करता रहता था तो इस सही नहीं था वो फिर footpath के पास बेट कर ही drink करता है कुछ बाइकर रस्ते से गुजर रहे थे तो उनमें से एक ने उस पर धुवा डाल दिया यह सब उसके face पर आया था वो बहुत ज़ादा गुसा था वो उसने देखा कि रस्ते के side पर एक गाड़ी रुकी हुई है गाड़ी में एक कपल मेंक आउट कर रहे थे इन कपल मेंसे आदमी गाड़ी से बहार निकलता है वो रस्ते के side पर toilet कर रहा था तब ही यंग्जू उसके पास आया और उसे मार डाला गाड़ी मेंसे लड़ की बहुत ज़ादा डर चुकी थी यंग्जू फिर इन दोनों को उठा कर एक टॉरेट में लेकर आया बॉर्फरेंड मर चुका था और गर्फरेंड बहुत ही ज़ादा डरी हुई थी यंग्जू से कहता है तुम मैं क्या टैलेंट है वो डर कर ही कहती है कि मैं गारा गा सकती हूँ यंग्जू कहता है कि मुझे का कर सुनाओ अगर तुमने अच्छे से काया तो तुमें मैं छोट दोंगा वो गाला का रही थी तब पीछे जाकर यंग्जू ने उसका गरा काट दिया ये सिन खतम होने के बाद हमें पता चलता है ये सब यंग्जू की इमेजिनिशन थी वो राइटर है रस्ते के सामने गाड़ी आई तो उसने ये सब इमेजिन किया था रात उसने बाहरी भी तै और अगले दिन वो लैंडलॉड के पास पहुचा वो उससे कहता है कि आपको रेंट चाहिए मेरे पास हार्ट डिस्क है जो मैं सेल करकर आपको रेंट दे सकता हूँ ये लैंडलॉड भी मान गी और उसके साथ उसके रूम दगाई वो आसपास देखती है तो कहती है तुमने कितना घटिया घर रखा है वो बहुत कुछ कम्प्लेंट कर रही थी यंग्जू ने देखा उसकी फैमिली फोटो टूट शुकी है इस पर वो बहुत ज़्यादा गुसा हो गया उसे बुछता है ये कैसे हुआ लैंडलॉड कहती है कि चावी बदलने के लिए जो आदमे आया था शायद उसने तोड़ा होगा यंग्जू उससे उच्छी आवाज में बात कर रहा था तो गहती है कि क्या तुमें तमीज नहीं है यंग्जू को और भी ज़्यादव गुसा आ गया उसने उसे मार डाला इस बारा का मर्डर ये एक रियल मर्डर था उस पर शक ना आये लैंड लेड़ी के ही पैसे लेकर उसने एक इन्वलर्प में डाले अपना नाम उस पर लिखा यानि कि पुलिस को लगेगा यंग्जू ने सही से रेंट पे किया था उस पर शक ने आयेगा सीटी में बहुत सारे मर्डर होई रहे थे और मर्डर के बाद बॉड़ी को हैंक कर दिया जाता था उसी टाइप से यंग्जू अपने लैंड लेड़ी की बॉड़ी भी हैंक करकर आता है अब सब को लगेगा कि ये मर्डर भी सीरियल किलर नहीं किया हुआ है अगली दिन पुलिस को बॉड़ी भी मिलते टूटी हुई फ्रेम बाई करने के लिए यंग्जू योई के पास आता है योई ये फ्रेम ढूनते हुए यंग्जू को अपने मोबाईल से मैसेज करता है कहता है मुझे पता है कि तुम नहीं मर्डर किया है इस मैसेज के बाद उसने कोड भी डाला हुआ था इसका मतलब क्या था कि हमें आगे पता चलेगा यंग्जू इस मैसेज से सप्राइस था फ्रेम लेकर यहां से हो चला गया इसके बाद हम देखते हैं कि योई घर पर आया उसने अपने लिए जो फूट बनाया था वो उसके डॉग ने खा लिया गुस्सा होकर वो डॉग को मार डालता है लैंड लेडी की मर्डर की इन्विस्टिकेशन करने के लिए जैसिन यंग्जू की बिल्डिंग में ही था उसके पास आया और अब ये दोनों हैंग आउट कर रहे है जैसिन गहता है किलर का चाइल्ड होट शायद घटिया होगा इसी वज़े सो ये सब चीज़े कर रहा है यंग्जू गहता है कि अगर तुम्हें उसे पकड़ना है तुम्हें उसकी तरह सोचना होगा उसे फिर एक स्टोरी हो बताता है वो गहता है एक फ्यूनरल पर दो सिस्टर्स थी वहाँ पर एक आदमी आया जो बड़ी सिस्टर को पसंद आ गया देखते ही उसे प्यार हो गया था राप में इसी बड़ी सिस्टर को सपना आता है कि अपनी sister को उसने मार डाला है अब यंग जू जेसिन से बोच्छता है कि सपना उसे क्यों आया जेसिन कहता है कि शायद हो जेलस होगी शायद हो नहीं चाहती थे कि वो आदमी उसकी sister को पसंद करे यंग जू लेता है तुम गलत हो बड़ी sister उस आदमी से funeral पर मिली थी अगर वो अपनी sister को मार डालेगी तो फिर से funeral होगा और उससे मिल पाएगी तुम्हें इस तरह से सोचना चाहिए जेसिन को शक है कि जो murder अभी अभी हुआ है वो एक copycat killer का काम है यानि कि real killer ने काम नहीं किया था अगले दिन जेसिन अपने senior से बात कर रहा था उसके senior कहते है कि बहुत सालों पहले एक SI murder हुआ था जेसिन को लगता है कि शायद उसका कुछ connection हो सकता है तो जल्दी से इस case के sub files वेगरा निकालता है जेसिन जब investigation की sub files लेकर चा रहा था तो पुलिस स्टेशन में योई से टकराता है योई एक reporter होने का ढों कर रहा था इसके बाद योई जेसिन के desk पर जाकर कुछ dolls रख कर आता है जिस तरह से फुलिस को bodies tie की हुई मिलती है कि dolls भी वेसी की है इसका मतलब है योई हमारा real killer है जेसिन यंग्जू के घर पर आया हुआ था यंग्जू कही बाहर था वो उसका PC on करता है उसने उसकी book देखी तो इसमें जो भी murder city में हो रहे है इसका description लिखा हुआ है अब जेसिन को यंग्जू पर strong शक जाता है जब यंग्जू घर पर आया तो जल्दी से जेसिन वहाँ से चला गया जेसिन पुली स्टेशन में आने के बाद योई ने उसके लिए चो डॉल्स रखी थी इन्हें नोटीस करता है बहुत ही जादा खुसा हो गया था सबसे बुचता है यहाँ कोन आया था यहाँ तुम्हारा इंटर्वी लेने के एक जनरलिस्ट आया हुआ था जेसिन जब योई से टकराया था तब उसने उसका फेस दिखा है तुसे मालूम है वो कैसे दिखता है जेसिन कहता है कि उसका आई कार्ट दिखाओ इस आई कार्ट पर एक दूसरे रिपोर्टर का नाम है जो वैकेशन पर गया हुआ है इस कार्ट पर फिंगरप्रिंट चेक करने के दो बोलता है और योई ने अल्रेडी फिंगरप्रिंट्स मिटा दिये थे लैन लेड़ी की केस में एक विटनेस थी वो कहती है कि जब उसका मर्डर हुआ उसके एक दिन पहले वो किसे के साथ जगड़ा कर रही थी यह जगड़ा रेंड को लेकर था जेशन का यंगजू पर शब और भी स्टॉंग हो गया पुलिस ने योई का स्केश बनाय हुआ था और जगा पर लगा था तो यही उसके सामने खड़ा होता है वो एक आदमी से वोच्छता है क्या है मेरे जिसे दिखता है वो आदमी इस पर हसकर चला जाता है जोई को मज़ा आता है यह उसने इस आदमी को फूल बनाया इसके बाद हमें उसके बच्चपन का सीन दिखता है तो यह बहुत ही छोटा था तो उसकी मदर उसे क्लॉजिट में बर्न कर देती थी नीचे जाकर एक आदमी के साथ इंटिमेट होती थी यह सब आवाजे सुनना योई को पसंद नहीं था जेशिन जो आप करण मर्डर होते है उसे टाइप की एक पुराने मर्डर को भी इन्वे बात कर देती थी पुलिस को लगा था कि उनमें से किसी ने उसे मार डाला इसी वज़े से केस बन हो चुका था फरनीचर की बिजनेस की बात हुई तो जेशिन को अपनी बच्पन की एक बात याद आई वो बच्पन में यंगजू के साथ हैस्कूल में था एक दिन उसके घर पर आया था यंगजू के फाधर ने देखा तो जेशिन को मारने लग गया जेशिन ने भी फाइट बैक किया तो घर में आग लग गए इससे आग में यंगजू के फाधर और मदर यह दोनों मर गए थे इस आग लगनी का फ्लम फरनिचर बिजनेस को जो ओन करती थी इससी पर लगा दिया गया था जेशिन को पता चला है कि उसे ओनर का मर्डर हुआ था उसे यंग्जू पर शक है तो उसके घर में वाया बातरूम में जाकर उसने इन्वेस्टिकेशन की तो उसे वहाँ ब्लड के स्टेंस मिले उसे शौक लगा ये यंग्जू सर्च में एक किलर है इसके बाद हमीं यंग्जू का फ्लेश बैक दिखाया जाता है जैसे कि मैं पता है कि जेशिन ने जो आग लगाई थी उसमें उसके मदर और फादर मर गए पर ये सबलिन फरनीचर के बिजनिस को ओन करने वाली लेडी पर आया था यंग्जू ने बदला लेने के लिए उस फादर मर गया इस पुरे इंसिरेंट का ब्लेम फरनीचर बिजनिस ओन करने वाली लेडी पर आया ये जो लेडी थी यही योई की मदर थी यंग्जू को बदला लेना था तो उस लेडी को उसने मार डाला रात में जेशिन यंग्जू के पास पहुचता है कहता है तुम्हे जेशिन मुझे कुछ बता रहा चाहिए ड्रिंग करते करते उसे एक जगा पर रोलेकर आया जेशिन यंग्जू को बहुत मारता है पुछता है तुमने ये किया क्यों यंग्जू को मारते मारते ही जेशिन को एक कॉल आया शिटी में दो पूलीस ऑफिसर्स का मर्डर हो जेशिन ने फिकर आउट कर लिया कि यंग्जू रियल किलर नहीं है पर अपनी लैंड लेड़ी को उसने मारा हुआ था यंग्जू जेशिन से कहता है कि मुझे अरेस्ट कर लो जेशिन कहता है कि सजा अब रियल सिरियल किलर कोई होगी यंग्जू उसका फ्रेंड है तो उ दिस्कसन चल रहा था कि सिरियल खिलर से बचने के लिए सब लोग पूरी सिटी में पेट्रोल करेंगे यह मिटिंग खत्व होने के बाद यंग जू यूई का पीछा करता है उसे शक है कि वही एक सिरियल किलर है यूई की शॉप के ऊपर कुछ डिजिट्स लगाय हुए है यह वही डिजिट्स है जो सिरियल किलर के मैसेज में थे जेशिन सब विक्टिम्स का बैगराउंड चेक करता है विक्टिम्जी स्कूल में थी यही पर यूई भी था जेशिन ने फिर यूई की वेबसाइट देखी और उसे पता चल गया कि वही सिरियल किलर है नेक सिन जब हम पहुचा तो उसे दर्वाजे पर ही रखती है यूई कहता है कि मुझे एडलिस घर में बुलाओ भार थंड है मैं को आफिक पी सकता हूँ तो यूई के साथ उसका बॉइफ्रेंड था इसका नाम था मैसांग मैसांग और सोयू ने यूई का मजग उड़ाया और वो अंदर निकालती थी यूई इस पर उसे कहता है क्या वो मेरी है मैं यंग को बहुत इंबरेस्ट लगा वो कहता है मैं सिर्व मजग कर रहा था यूई ने एक चाकू लेकर मैं को मार डाला उसके कान में कहता है तुम बहुत ही अजीब अजीब आवाज निकालते हो यूई को सोयून है उसके घर पर वो पहुंचाता है सब इन्वेस्टिकेशन कर रहा था तभी यूई ने उसे बेहुश कर दिया उसने फिर यंग्जू को कौल लगा कहा तुमारा फ्रेंड मेरे पास है आकर उसे लेकर जाओ यंग्जू घबरा कर जल्दी से वहाँ पहुचता है यूई की जेशन को लटकाया हुआ है वह भी जिन्दा है एक जगा पर बेटकर यूई उस पर गन लगाता है इस तावन में मैं सिर्फ तुमारी वज़े से आया हुआ था यंग्जू जल्दी से जाकर जेशन को छुड़वाने की कोशिश कर रहा था पर यूई ने जेशन को कोली मार लगती है वो फिर यंग्जू के पास आया उसे वो टीचर बुलाता है कहता है कभी-कभी मैं तुमारी लिए थांग्फुल होता हुआ कभी-कभी लगता है तुमसे बदला लिया जाया जोई ने अपने गन यंग्जू को दे दी वो चिलाया तो मुझे मार डालो उसे मार न लगते थे उन लड़कों से यंग्जू ने उसे बचाया था यंग्जू और यूई यह दोनों फिर एक ही स्कुल में थे यंग्जू हमेशा उसका खया लगता था इसलिए यूई उसे टीचर बुलाता है यूई को पता था कि यंग्जू ने उसकी मदर को मारा है क्योंकि जब murder हो रहा था तो यही closet में ही था उसने उसे देखा था और इतने सारे साल उसे बदला रहा जाता था last में उसने यंगजू के हाथ में गन रख कर ही अपने आपको मारा है यानि कि सब murder का इलजाम अब यंगजू पर आएगा finally उसने अपना बदला ले ही लिया इसी तरीके से यह movie end हो जाती है आज का वीडियो हम यही कतम करते है आपको वीडियो चलागा तो ब्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारे movies लेकर आता है तो तो ब्लीज इस चलागा सब्सक्राइब कर दीजे बेल लोट्विशन आइकोन दावरे मत भूले